हेलो जोस्तो वेलकम टू माई चैनल हम सिखेंगे वन टू टैन लिखना हम लोग यह डोट यूज करके बच्छों को सेल्फ डिपेंडेंट बना सकते हैं वो खुद से लिख पाएंगे उनको हमारी सहरे की कोई जरत नहीं परेगी मैं आपको लास में कुछ टिप्स और ट्रिक लिखना सिखा सकते हो स्टार्टिंग में आप ऐसे प्लेन को पी यूज कीजेगा और जिसमें बरे से डोट्स बना लीजेगा कि डिस्टेंस में डोट्स बनाएगा ताकि बच्छों को लिखने में आसानी हो वेरी गुड़ान है और कि नाव में एक थ्री वेरी गुड़ान है और क्रापर की नो परोब्लम नो परोब्लम क्यों बात में छोट्स बनाएगा जिए इंच बनाएगा ने हो जैसे आपको इसको sleeping line बनाना पड़े, का यह हुआ फॉर क्या हुआ यह? यह हुआ फॉर फॉर बन गया यह? अच्छा, फाइब लिखने के लिए क्या करना है? फाइब लिखने के लिए आपको तीन sleeping line बनाना पड़े, जैसे की मेरे तरा आपको साइड से standing line जलूर बनाना, मैं पर एक साइड बनाना के लिए हम, तो बनाओ आप standing line? तो बनाओ आप standing line मैंने आपको तुमको बोला ना की कैसे बनाना है? वाव, रेड़ी गूड आपको एक साइड, कि मैंने जिक लिए बना आपको तो बना आपको बना के लिए ये तो तुमने क्या करते है, जापको आपको को को यपको यह चीक कर लेंगे हम लोग, इसको मैंने मिता दिया ना अब डॉट को जोईं करेंगों पूट 6 बनाने के लिए हम लोगो ने कितने डोट्स बनाए एक, डो, तीर, चाहर, पाँच, छेश्ट, वेड़ी गुट, एब उसको निलाओ उसको कंचियो, चलो 6 बनाओगे बिखो, पहले इसको आईमेध्ट, कर इसको चैकर सिकल बनाना है एज juice, 6 बनाना Okay, now make seven. Seven बनाने किल कितनी दोट चाहिए? Ten dot. Ek, two, three. Okay. Quick, six, candy man. Yeah, just sleeping. Eight बनो. तले यहाँ से एक सर्कल बनो. Circle, one more circle. Very good. Good. यह दो लॉली पॉप जैसा बजिंगे. लॉली पॉप? Okay, now make nine. Nine के लिए कितना सार पॉइंट चाहिए हम लोगों को? एक, two, three, four, five. Very good. यहें पांच. Okay, now make nine बना कि दिखाओ. कर दिए दिए अचाहिए हम लोगों को? Hmm. अ वह दो जाए लाइन? Hmm. तरीके. अ न स्लीपिंग लाइन? Hmm. न स्लीपिंग लाइन? यह भॉए बना जाएगा. यह दो लाइन जाएग. यह तो तुम सर्कल भी बना सकती हो सेमी सर्कल बन गया ना नाई नाई यह तो चंडा बन गया तो तुम इसको सेमी सर्कल बना लो तो उल्टा सेमी सर्कल बनाओगी तो नाईन बनेगा ना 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 एक चील जै को टो, आप कर घू लीजली इसदिका cursor say शी औरु नहें जो वेरे गुड़। तुम ने कर लिया ना। मुमिस को मिटा दू किया रू वुचा किया मिटा दू कि ये है रूब किया मिटाने से लोग माझा पुना सकते ना अच्स्अप्स सब्कंव तो लोग पुना सकते हैं त्लिगनी अच्छा है तुमका अच्छा नहीं लगा नहीं मुझे यह अच्छा नहीं लगा कोई अपने अपने देखा कि मेरे बेटे ने कैसे 1-10 लिखा आप भी अपने बिच्चों को 1-10 लिखना सिखा सकते हैं आपका बिच्च आगए ज्यादा ही छोटा है प्री स्कूल में है तो पहले आप उसको पैंसिल पकड़ना सिख़वा है पैंसिल पकड़ने सिखाने का सबसे आसान और बेस्ट तरीका है कि आप उससे कलरिंग करवा है जितना हो सकते हैं आप उससे कलरिंग करा सकते हैं का करने से क्या होता है बच्चे पैंसिल हॉल करना सिखेंगे को हमने सबसे पहले ड्रेश करवा है मैंने इसको वान टू टेन कर ठ्रेशिंग करवा है था आगर आप चाहे तो उसका वीडियो देख सकते है आप जितना ट्रेसिंग करवा होगे बच्चों को पैंसिल पर करने और खुद से लिखने की एक हैविट बन जाती है बच्चे के अंदर आप जब बच्चा ट्रेसिंग अच्छे से करने लगे तो आप उसको नेक्स स्टेप है कि आप डोट बना के दीजिए और डोट ऐसा नहीं कि आप छोटे से लाइन में दे देना करने को जो रूलिन कोपी आती है ना उसके अंदर आप हो सके तो इस तैप से प्लैन कोपी यू तरह से उसको प्रैक्टिस करवा सकतहिए पहला एक सर्क्र, दो सर्क्र लाओ इस तरह से वह एट बन जाएगा मैंने अपने वैटी को इस तरह से सिखाया है तो वह उस तरह से बनाय थी, उसने उस प्लैन में सल्साठान और आप चाहे तो और एक उस ताइब से थ्री डॉट्स बना सकते हो। आप बोल सकते हो कि थ्री स्लिपनिंग लाइन बना ले। इसके बाद तू स्टेंधिंग लाइन यह बन गया यह यह तो आप सेम डोट को यूज qui बोल सकते हो कि इस four dot के अंदर one circle बना, next four dot के अंदर दूसरा circle, तो ये बन जाएगा eight, ठीक है, आप nine बनाने के लिए आप use कर सकते one dot, two dot, two dot, two dot में first standing line, then curve, और आप चाहे, तो आप five dot का use कर सकते हो, जैसे मैंने अपनी बेटी को करवाया था, आप पहले ये standing line बना लो, ठीक है, फिर slipping line, one more standing line, फिर slipping line, ये बन गया nine, आप चाहे तो same dot को use करके, इसको semicircle बनवा सकते हो, पहले आप standing line बनवा लेना, और बच्चे को बोलना की, इस four line के अंदर एक semicircle बना है, इसको touch करते हो, वो semicircle बनाएगा, और ये nine बन जाएगा, ठीक है, तेंथ बनाने के लिए भी आप ऐसे कर सकते हो, one, two, मैंने तो अपनी बेटी को सिखाया है कि, two line, एक standing line और one circle, तो ये बन गया ten, आप चाहे तो six dot का use कर सकते हो, ten बनाने के लिए भी, जैसे की one, और इस dot को आप join करके, ये बन गया ten, और same, और same point को आप join करके, बना सकते हो, one, और इसके अंदर, एक circle, तो ये भी बन गया ten, दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताना, और पसंद आए तो प्लीज, लाइक से सब्सक्राइब करते हो, थेंक यू, और ये भी जूस्टों, असा वीडियो पर सन्दाइब कर लगए, वीडियो कर लाइक भाईब करदे लगा है, ये जुछ सक्तिके हो, इल दोस्तों, और प्लीज़ेब कर प्लीज़ेश्टों, और आप से सब्सक्राइब, और दोस्तों, प्लाएब हो, और दोस्तों, ये